और सीम मनोहरलाल का धुआधार प्रचार जारी है, सीम ने कैथल में चुनावी जनसभा को संबोधित किया, साथ ही आपको बता दें कि सफीदो और नर्वाना में भी जनसभाईं की गई हैं, आप तस्वीरें देख रहे हैं आपकी टीवी स्क्रीन पर सफीदो, नर्वाना और कैथल की दस्वेर हैं, जहां सीम मनोहरलाल पहुँचे और अपने अपने प्रत्याशी को जत्वाने की अपील लोगन सेगी कैथल में चुनावी जनसभाई को संबोधित किया सीम मनोहरलाल ने जहां उन्होंने परिवारवाद पर कोंग्रस पनिशाना साधा और साथी कहा कि हर्याना में पांक साल में 48 सालों से जादा काम हुआ है इससे पहले सीम सफीदो पहुँचे जहां उन्होंने चुनावी रैली कर पार्टी प्रत्याशी के पक्ष में वोट मागे और कैथल की रैली में सीम मनोहरलाल ने परिवारवाद को लेकर विरोधियों पर हमला बोला है और मैं सीम ने कैथल की रैली में भी कहा कि सरकारी नौकरियों में पारदर्शित अलाई गई क्या वो लगेगा चाय कोई हो किसी का भी हो और भाई मेरे तेरे के अगर बात करनी है आज तो मेरे कई बने हुए हैं पहले से उन्हीं में से लगवाव मैं कहता हूं गर इसी भावना को भी देखना है तो भाई थोड़ा सा अरंग बदलो थोड़ा लाइन बदलो कि जो हमारे अपने हैं क्योंकि सारा प्रदेश हमारा है सारा समाज हमारा है यह सरकार केवल हमारी जिन्होंने बनाई है उनकी नहीं है बीजेपी को लोगोंने बनाई करगता नेता बोटर बीजेपी को लोग का योगदान है उसमें सरकार बनाने में लेकिन जब सरकार बन जाती ह और जीन के सफीदों में सीम ने जनसभा को संबूधित किया है जरान सीम मनुहर डालने पीम के ना खाऊंगा ना खाने दूंगा वाले नारे पर अपनी बात जोड़ी सीम ने भृष्टाचार को लेकर विरोधियों पर कैसे निशाना साधा है आप भी सुने दूसरा उनने का था ना खाऊंगा आगे ना खाने दूंगा हमने तो और भी एक बात कहीं है ना खाएंगे ना खाने देंगे और गलत ढंसे जो खाया पिया है उसको भी निकालेंगे जनता का माल है वई, जनता का धन है, जनता की संपत्ती है, आप खागे अपनी जेव में क्यों रख रहे हो, ये वापिस जनता के पाद जाना चाहिए, ये जनता का है